राधे राधे। I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं jai kailash ipo के बारे में। पूरा नेम है jai kailash namkeen ipo। इस ipo की gmp है वो थोड़े से गिर चुके हैं, पहले तो ऊपर गए थे बट अब इनके अंदर गिरावट आ चुकी है। अभी एट प्रेजेंट की बात करूं तो इनके gmp जो है वो 25% के आसपास चल रहे हैं। इनके gmp जो है वो 52% तक चले गए थे बट वहां से अभी गिरकर 25% के आसपास आ चुके हैं। कुछ कुछ कंपनी के अंदर नेगेटिव पॉइंट भी है, तो मैं आपको सारे नेगेटिव पॉइंट इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। Then फिर हम डिसाइड करेंगे इसके अंदर हमें करना क्या है, अप्लाई करना है नहीं करना, तो उसके लिए आपको वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं ipo review. कंपनी का नेम है jai kailash namkeen लिमिटेड। इनकी स्टार्टिंग जो है वो 2021 के अंदर हुई थी, मतलब लोग काम करते हुए अभी 3-4 साल ही हुए हैं। ये मैन्युफैक्चर करते हैं इंडियन स्नैक्स को। इनके प्रोडक्ट्स की बात करें तो उसके अंदर चना जोर नमकीन, मसाला चना, पुदीना चना, मसाला मूंग जैसे काफी सारे दालें, इस टाइप की जो आइटम, मुरमुरे, गठिया, चना दाल, भुजिया, तो इस टाइप की आइटम जो होती है ना, जो हम बेसिकली स्नैक्स में यूज करते हैं, नाश्ते में यूज करते हैं, तो उन सबका कंपनी जो है मैन्युफैक्चर करती है, बनाती है। कंपनी के अगर प्रोडक्ट्स की बात करें तो उनके अभी तक 56 प्रोडक्ट्स चल रहे हैं जो अलग-अलग प्राइसिंग में मिल रहे हैं। 5 रुपए के अंदर, 10 रुपए के अंदर, 200 ग्राम, 400 ग्राम, तो इस तरह के अलग-अलग पैकेजिंग के अंदर इनके प्रोडक्ट्स जो है वो मार्केट में सप्लाई होते हैं और बेचे जाते हैं। इनके कस्टमर्स की बात करें तो असम, बिहार, छत्तीसगढ़, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा जैसे काफी सारे स्टेट्स में इनके प्रोडक्ट्स का सेल हो रही है। और इनकी प्रोडक्शन फैसिलिटी जो है, जो इनकी फैक्ट्री है, वो बेसिकली राजकोट गुजरात के अंदर है। तो ये हमने इनके बिजनेस का पूरा आइडिया ले लिया है, इंडियन स्नैक्स के रिगार्डिंग इनका बिजनेस है। अब चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स पे और चेक करते हैं बिजनेस जो है वो किस स्पीड से ग्रो कर रहा है कंपनी का। अगर यहाँ पे हम फाइनेंशियल्स की बात करें तो एसेट्स जो है वो आप देखेंगे कि मार्च 2021 के अंदर 3.73 करोड़ के थे, जो कि बढ़ते हुए नवंबर 2023 तक 11 करोड़ तक पहुंच गए हैं। तो एसेट्स तो मोटा-मोटा कह सकते हैं कि 3 गुना के करीब हो चुके हैं। अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो आप देखेंगे कि 2021 फाइनेंशियल ईयर के अंदर रेवेन्यू जो है वो बनाया गया था 13.14 करोड़ का, बट उसके अगले साल 2022 फाइनेंशियल ईयर में रेवेन्यू जो है वो कम हो गए थे और कंपनी ने 10 करोड़ का रेवेन्यू बनाया था। मतलब इस साल के अंदर रेवेन्यू के अंदर 20% की गिरावट हो गई थी लास्ट ईयर कंपैरिजन में। और वहीं बात करें उसके अगले साल 2023 फाइनेंशियल ईयर के अंदर, तो वहां भी आप देखेंगे कि कंपनी के रेवेन्यू में गिरावट हुई है और कंपनी ने 9.87 करोड़ का रेवेन्यू बनाया है। मतलब कंटिन्यू बैक टू बैक तीनों साल कंपनी के रेवेन्यू जो है गिरते गए हैं।
और अगर हम इस साल की बात करें, जो अभी करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2023-24 फाइनेंशियल ईयर, उसके भी कंपनी ने आठ महीने के अंदर, मतलब अप्रैल 2023 से लेके नवंबर 2023 तक कंपनी ने 6.40 करोड़ का रेवेन्यू जो है वो बना लिया है। तो अगर हम आठ महीने में इतना बनाया है तो पूरे साल के अंदर मोटा मोटा हम कह सकते हैं कंपनी जो है वो 9.5 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू बना लेगी। तो इस साल भी रेवेन्यू के अंदर बढ़ोतरी नहीं हुई है, इस साल भी रेवेन्यू के अंदर लास्ट ईयर के कंपैरिजन में थोड़ी सी हल्की सी गिरावट हुई है या फिर सेम से बनेंगे। तो इनका रेवेन्यू जो है ना कंपनी का, वो कोई अच्छा ट्रेंड शो नहीं कर रहा है, continue back to back revenue गिरते जा रहे हैं। अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो पहले 21 फाइनेंशियल ईयर प्रॉफिट जो है वो 8 लाख का बनाया गया था, उसके बाद 2022 के अंदर प्रॉफिट जो है वो चौपन लाख का बनाया गया था। यहाँ पे प्रॉफिट में अप्रोक्स सात गुना इंक्रीमेंट हुआ था। और उसके अगले साल भी कंपनी ने 88 लाख का प्रॉफिट रिकॉर्ड किया है। यहां भी कंपनी ने अच्छा प्रॉफिट के अंदर इंक्रीमेंट शो किया है, 60% का ग्रोथ हुआ है। और इस साल के भी आठ महीने में कंपनी ने 40 लाख का प्रॉफिट बनाया है। तो पूरे साल के अंदर मोटा मोटा हम कह सकते हैं कि 60 लाख के आसपास का रेवेन्यू प्रॉफिट से बन जाएगा। तो इस साल प्रॉफिट में कमी आई है, प्रॉफिट का जो ट्रेंड है वो एज कंपेयर टू रेवेन्यू थोड़ा ठीक लग रहा है। अगर हम रिजर्व की बात करें तो कंपनी के पास 2.46 करोड़ के अभी फ्री कैश मतलब रिजर्व पड़ा है और उधारी जो कंपनी के ऊपर है वो है 3.54 करोड़ की। तो ओवरऑल बिजनेस के हम देखें तो कंपनी का बिजनेस जो है वो एक अच्छा इंडिकेशन नहीं दे रहा है। इनका जो बिजनेस सेल्स है, सेल्स का जो नंबर है वो कंटिन्यू डिक्रीज हो रहा है, तो ये काफी अच्छा नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। अगर हम इनके केपीआई की बात करें तो कंपनी का आरओई जो है वो 24% चल रहा है, आरओसी चल रहा है 31% चल रहा है, डेट इक्विटी रेशियो 0.61 का है, आरओएनडब्ल्यू 24% चल रहा है। ये सभी रीजनेबल है, ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी की अगर ईपीएस की बात करें तो वो चल रहा है 2.64 का और प्राइस अर्निंग रेशियो जो है वो 227 का चल रहा है अभी। अगर हम बात करें इस सेक्टर के बाकी जो कंपनी है उनसे कंपेयर करें तो एक कंपनी है अन्नपूर्णा स्वादिष्ट के नेम से, उस कंपनी का जो पी रेशियो है वो चल रहा है 44 का। और एक कंपनी और है प्रताप स्नैक्स के नेम से, उनका जो पी रेशियो है वो चल रहा है 86 का। तो अगर हम कंपेयर करें सेक्टर के अंदर तो इनका पी रेशियो सही लग रहा है। अब बात कर रहे थे डिटेल्स की कि आईपीओ जो है वो 28 मार्च से लेके आठ तीन अप्रैल तक ओपन रहेगा। आज हुई है 1 अप्रैल, मतलब परसों तक ओपन है ये। इसका प्राइस बैंड जो 70 टू 73 रुपीज फिक्स किया गया है, हमें अप्लाई करते टाइम यूज करना होगा 73 रुपीज का, ये बात ध्यान रखना। एक लोट के अंदर है 1600 शेयर, टोटल इशू साइज भी कम है, ग्यारह पॉइंट तिरानवे करोड़ का साइज है और ये पूरा फ्रेश इशू है, साइज थोड़ा कम रखा गया है।
इनके जो मार्केट मेकर है वो है रिखाव सिक्योरिटीज, जिनको तिरासी हजार दो सौ शेयर दिए जाएंगे। उनके पोर्शन को काटने के बाद में जो बचा हुआ पोर्शन है उसके अंदर 50% का पोर्शन दिया गया है रिटेल कैटेगरी को, तो उनके लिए बन जाते हैं सात लाख छिहत्तर हजार शेयर्स। और एक लोट के अंदर कितने शेयर्स हैं? सोलह सौ शेयर्स है। तो नंबर ऑफ लोट्स निकालने के लिए हम इस वैल्यू को जो सोलह सौ से भाग कर देते हैं, तो हमारे सामने निकल के आते हैं 485 लोट्स। मतलब इस आईपीओ के अंदर 485 पीपल्स का नाम आने वाला है। अगर हम रिटेल कैटेगरी की बात करें तो उनके अंदर हमें अप्लाई करना होगा एक लोट से, जिसके अंदर आपको 16 शेयर मिलेंगे, जिसकी वैल्यू बन जाती है एक लाख सोलह हजार आठ सौ की। हमें इसी वैल्यू से अप्लाई करना होगा। टाइम टेबल देख लेते हैं। ये आईपीओ जो है वो ओपन 28 मार्च को ऑलरेडी हो चुका है, क्लोज हो जाएगा अप्रैल 3 अप्रैल को, वेडनेसडे को। अलॉटमेंट मिल जाएगा आपको 4 अप्रैल को, रिफंड अकाउंट में आपके आ जाएगा 5 अप्रैल को, और आपको शेयर भी मिल जाएंगे 5 अप्रैल को, और लिस्टिंग हो जाएगी इस आईपीओ की 8 अप्रैल को मार्केट के अंदर। सब्सक्रिप्शन की बात करें तो इसके अंदर QIB category 1 time subscribe हुई है, एनआईआई जो है वो 3 टाइम सब्सक्राइब हो चुकी है, रिटेल कैटेगरी इसके अंदर 5.14 टाइम सब्सक्राइब हुई है। As compare to SME IPO की बात करें तो इस आईपीओ का सब्सक्रिप्शन जो है वो काफी कम चल रहा है अभी तक, क्योंकि रिटेल कैटेगरी सिर्फ 5 टाइम सब्सक्राइब हुई है। आप चेक कर लेते हैं कि इसका कितना जीएमपी चल रहा है और हमें इसके अंदर क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है उसकी बात भी कर लेते हैं। अगर इसके हम एट प्रेजेंट जीएमपी की बात करें तो इसके जीएमपी अभी चल रहे हैं 27% के, मतलब इसके अंदर अभी 20 रुपीज के जीएमपी चल रहे हैं। बट इनके प्रीमियम की स्टार्टिंग जो है वो हुई थी 41% से, वहां से पहले ये बढ़े थे और बढ़कर पहुंच गए थे 52% के आसपास, बट उसके बाद इनके प्रीमियम में गिरावट चल रही है। पहले वहां से गिरकर 40% पे आ गए थे, फिर वहां से गिरकर 34% पे आ गए हैं और आज ये चल रहे हैं 27% के। तो ये कंटिन्यू गिरते जा रहे हैं। अगर ये 2 दिन जो आने वाले हैं, कल और परसों, अगर ये कंटिन्यू गिरते रहे तो इसके अंदर रिस्क आ जाएगा। मैं इसके अंदर फाइनल डिसीजन लास्ट डे बनाऊंगा, मतलब परसों वेडनेसडे को। अगर वेडनेसडे को आफ्टरनून तक इसके प्रीमियम 20% के ऊपर रहे तो मैं इसके अंदर डेफिनेटली अप्लाई करूंगा, अदरवाइज मैं इसको अवॉइड कर दूंगा। और इसके साथ ही अगर बात करें तो काफी सारे आईपीओ और ओपन चल रहे हैं, 5 या 6 आईपीओ इसके पैरेलल के अंदर ओपन चल रहे हैं। उन सब के ऊपर रिव्यू वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा, उनको जाकर जरूर देख लेना, देन डिसाइड करना कि आपको कहां पे अप्लाई करना है कहां पे नहीं करना। और डेली सभी आईपीओ के अपडेट्स के लिए प्लीज टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वहां आपको डेली सभी आईपीओ के जीएमपी सब्सक्रिप्शन की जानकारी शेयर कर दी जाती है, ताकि आप डिसीजन बना सको कि आपको कहां अप्लाई करना है कहां अप्लाई नहीं करना है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लेना, ताकि आपको आने वाले IPO review and corporate actions के ऊपर भी इंफॉर्मेशन टाइम से मिलती रहे। कुछ भी क्वेरी हो आपकी किसी भी स्टॉक्स के रिगार्डिंग, किसी भी आईपीओ के रिगार्डिंग, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर किया जाएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी और ऐसे ही आईपीओ रिव्यू के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.